नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज के वीडियो में हम आपको ऐसी पांच जड़ी बूटी और वस्तुओं के बारे में जानकारी दे रहे हैं जो आप बताए गए तरीके से अपने घर में रखेंगे तो आपको अचानक धन की प्राप्ति होगी और आप कर्ज जैसी बीमारी से जल्दी छुटकारा पाकर वैभव शान शौकत की जिंदगी जिएंगे। जी हाँ दोस्तों, धन सबकी जरूरत होती है। हम सभी चाहते हैं कि अपार धन संपदा हमारे पास हो। हर व्यक्ति धन के पीछे भागता है, मेहनत करता है। भागदौड़ की जिंदगी में व्यक्ति अपनी सेहत का ध्यान भी नहीं रख पा रहा है, लेकिन इतनी मेहनत भागदौड़ करने के बाद भी व्यक्ति धन नहीं जोड़ पाता है। मेहनत भागदौड़ करने के बाद भी व्यक्ति धन की तंगी से परेशान रहता है। यदि कोई व्यक्ति धन संबंधी परेशानी, धन की तंगी, दरिद्रता, कर्ज जैसी समस्या से त्रस्त है या आप धनवान बनना चाहते हो, धन की तंगी, काम धंधों का ना चलना, कर्ज जैसी समस्या से परेशान है, तो आज के वीडियो में हम शास्त्रों में लिखी ऐसी पांच वस्तुएं बता रहे हैं जिसे आप अपने घर में रखेंगे तो निश्चित ही आप धनवान बन जाएंगे। माता लक्ष्मी की कृपा से घर में धन की बारिश होगी। ये वस्तुएं बाजार में उपलब्ध है। वीडियो शुरू करने से पहले हम आप सभी दर्शकों से निवेदन करते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को चालू करें जिससे हमारे चैनल के वीडियो आप तक तुरंत पहुंचते रहें। सबसे पहली वस्तु है किसी भी सर्प की अखंडित केंचुली, उसको लाल कोरे वस्त्र में लपेटकर घर के पूजा स्थल में रखने से धन लक्ष्मी प्रसन्न होकर किसी भी प्रकार से धन आगमन के स्रोत खोल देती है। अखंडित सांप की केंचुली किसी भी सपेरे के पास मिल जाती है। दूसरी जड़ी बूटी है या वस्तु है बरगद का पत्ता। अश्लेषा नक्षत्र में बरगद के पेड़ का पत्ता घर लाकर अन्न भंडार में रखने से धन के भंडार हमेशा भरे रहेंगे। इसके अलावा बरगद के ताजे तोड़े पत्ते पर हल्दी से स्वास्तिक बनाकर पुष्य नक्षत्र में घर की तिजोरी में या व्यापार स्थल के गले में रखने से धन संपदा में निरंतर वृद्धि होती रहती है। तीसरी वस्तु है धतूरे की जड़। धतूरे की जड़ से कई पूजा पाठ के प्रयोग किए जाते हैं, भगवान शंकर को भी अर्पण की जाती है। इसे अपने घर में स्थापित करके महाकाली का पूजन करके क्रीं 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 बीज मंत्र का जाप करते रहें तो कुछ ही दिनों में अचानक धन का आगमन होता है। धन संपत्ति, कर्ज जैसी समस्याओं से मुक्ति मिलती है। चौथा है सफेद आक की जड़। सफेद आक की जड़ को पुष्य नक्षत्र में लाल कपड़े में लपेटकर घर में रखने से घर में सुख, समृद्धि, धन संपत्ति की प्राप्ति होती है।
इसके अलावा सफेद आक की जड़ को गणेश जी के सामने रखकर पूजा करें। पूजा करने के बाद अपनी तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से व्यक्ति जल्द ही धनवान बनता है। पांचवी जड़ी बूटी है बहेड़ा की जड़। बहेड़ा वृक्ष की जड़ और उसका एक पत्ता पुष्य नक्षत्र में घर लाकर पैसे रखने वाले स्थान में रखने से घर में कभी भी दरिद्रता नहीं आती है। धन संबंधी परेशानियां स्वतः ही समाप्त होकर व्यक्ति धनवान बन जाता है। बहेड़ा का वृक्ष सभी प्रदेशों में पाया जाता है। इसकी जड़ और पत्ता जड़ी बूटियों की दुकानों पे मिल जाती है। इसी के साथ हम आज के वीडियो से विराम लेते हैं। जय राम जी की।